नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में अनुबंध पर नियुक्त किए जाएंगे शिक्षक। Jharkhand रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय में अनुबंध पर असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति की जा रही है। यह नियुक्ति ग्यारह माह के लिए होगी। विश्वविद्यालय में फिलहाल फोरेंसिक साइंस विषय में असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति होगी। इसके लिए योग्य उम्मीदवारों से 10 जनवरी तक ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन मांगे गए हैं। उम्मीदवार की आयु सीमा 45 वर्ष तक होनी चाहिए। आवेदन की स्क्रूटनी के बाद 16 जनवरी को इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा। नियुक्ति यूजीसी गाइडलाइन के तहत की जाएगी। पीएचडी डिग्री हासिल उम्मीदवारों को प्राथमिकता मिलेगी। बता दें, रांची विश्वविद्यालय अंतर्गत पीजी व अंगीभूत कॉलेजों में चल रहे वोकेशनल कोर्स में कार्यरत अनुबंध असिस्टेंट प्रोफेसर का कार्यकाल 26 दिसंबर को समाप्त हो गया। लगभग बावन शिक्षकों को नियमानुसार दो दिन के ब्रेक के बाद पुनः ग्यारह माह के अनुबंध पर रखा जाएगा। विश्वविद्यालय प्रशासन पठन पाठन बाधित नहीं हो, इसके लिए अवकाश अवधि में ही पुनः अनुबंध विस्तार देने का निर्णय लिया है। कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच सरकार की तैयारी। कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की बैठक में स्वास्थ्य विभाग द्वारा राज्य के अस्पतालों में की गई व्यवस्था से अवगत कराया गया। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता व अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने बताया कि कोरोना संक्रमितों के इलाज के लिए सरकारी अस्पतालों में उन्नीस हज़ार पाँच सौ पैंतीस बेड उपलब्ध हैं। इनमें ग्यारह हज़ार तीन सौ छप्पन ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड और बावन सौ छिहत्तर नॉन ऑक्सीजन बेड हैं। वहीं चौदह सौ सैंतालीस आईसीयू व चौदह सौ छप्पन वेंटिलेटर हैं। सरकारी अस्पताल में पीडियाट्रिक आईसीयू बेड की संख्या 510 है। वहीं 455 बच्चे के इलाज के लिए हाई डिपेंडेंस यूनिट बेड है। इसके अलावा राज्य में 122 पीएसए प्लांट लगाए गए हैं। राज्य में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन उपलब्ध है। पाँच सरकारी और छह निजी अस्पताल में कुल ग्यारह लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन क्रियाशील है। इसके अलावा मेडिकल कॉलेज और जिला अस्पताल में सत्ताईस जगह लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन के लिए कार्यादेश निर्गत किया गया है। टीएसपीसी के सब जोनल कमांडर सहित आधा दर्जन उग्रवादी गिरफ्तार। नक्सल विरोधी अभियान में लगी Jharkhand पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। उग्रवादी संगठन टीएसपीसी का सब जोनल कमांडर अपने आधा दर्जन साथियों के साथ गिरफ्तार कर लिया गया है। चतरा जिला की पिपरवार पुलिस ने यह कार्रवाई की है। गौरतलब है कि बीते कई महीनों से युद्ध स्तर पर जारी नक्सल विरोधी अभियान में एक गिरफ्तारी बड़ी सफलता है। मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस ने गिरफ्तार किए गए उग्रवादियों के पास से भारी मात्रा में हथियार और जिंदा कारतूस भी बरामद किए हैं। वरीय अधिकारी गिरफ्तार किए गए उग्रवादियों से पूछताछ कर रहे हैं। Jharkhand के 15 लाख हरा राशन कार्डधारियों को पाँच माह से नहीं मिला अनाज। Jharkhand के 15 लाख हरा राशन कार्डधारियों को पिछले पाँच माह से अनाज नहीं मिल पा रहा है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से वंचित गरीबों को लाभ पहुंचाने के लिए राज्य सरकार की ओर से Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा अधिनियम योजना चलाई जा रही है। इस योजना के तहत राज्य की ओर से अनुदानित दर पर एक रुपये प्रति किलोग्राम की दर से पाँच किलोग्राम चावल प्रति माह उपलब्ध कराना है।
परंतु पिछले पाँच माह से इस योजना के लाभुकों को राशन नहीं मिल पा रहा। इधर खाद्य आपूर्ति विभाग के अधिकारियों का कहना है कि राशि देने के बावजूद एफसीआई ने अनाज नहीं दिया, इसकी वजह से अनाज वितरण में विलंब हो रहा है। अगस्त माह से ही इस योजना के सभी लाभुकों के बीच अनाज वितरण नहीं हो पाया। अगस्त में लाभुकों के बीच बासठ प्रतिशत अनाज का वितरण किया गया था। उनतीस दिसंबर को 10 लाख किसान परिवारों को मिलेगा पैसा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में राज्य में चल रही यूपीए गठबंधन की सरकार उनतीस दिसंबर को अपने तीन साल पूरा करने जा रही है। हालांकि इस मौके पर किसी बड़े समारोह का आयोजन नहीं किया जाएगा। प्रोजेक्ट भवन स्थित Jharkhand मंत्रालय के नए सभागार में मुख्य समारोह का आयोजन किया जाएगा। इस मौके पर राज्य सरकार विभिन्न योजनाओं के लाभुकों के बीच लगभग बारह सौ करोड़ रुपए का वितरण करेगी। लाभुकों के खाते में डीबीटी के माध्यम से सहायता राशि पहुंचाई जाएगी। बता दें, इसी दिन प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के तहत सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे अनुसूचित जाति, पिछड़े वर्ग, अल्पसंख्यक वर्ग के 25 लाख छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति की राशि उनके अकाउंट में डाले जाएंगे। वहीं इसमें कक्षा एक से लेकर दसवीं तक के विद्यार्थी शामिल हैं। वहीं राज्य के 10 लाख किसान परिवारों को सूखा राहत राशि सौंपी जाएगी। वहीं सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के तहत पाँच लाख साठ हजार बच्चियों को भी सहायता राशि प्रदान की जाएगी। गढ़वा में तीन बच्चों की मां को हुआ इश्क, प्रेमी के साथ फरार। गढ़वा जिले में तीन बच्चों की मां को इश्क हुआ और वो प्रेमी के साथ फरार हो गई है। इसके बाद उससे शादी कर ली। महिला के पति ने उस पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी ने इस बाबत शिकायत की है और कार्रवाई की मांग की। गढ़वा जिले के केतार थाना क्षेत्र के बिजडी ग्राम निवासी कन्हाई शाह ने अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी प्रमोद केसरी को आवेदन दिया है। इसमें उसने कहा है कि उसके तीन बच्चे हैं। उनकी पत्नी बिना तलाक दिए घर से डेढ़ लाख रुपए कैश एवं जेवरात लेकर भाग गई। उसने दूसरी शादी भी कर ली है। पुलिस अधिकारी को दिए गए आवेदन में कन्हाई साहब ने उल्लेख किया है कि उसकी शादी तेरह वर्ष पूर्व खरौंधी थाना क्षेत्र के मझिगांव में हुई थी। Jharkhand पुरुष व महिला हॉकी टीम सेमीफाइनल में। भुवनेश्वर में चल रहे Khelo India youth games hockey Jharkhand पुरुष और महिला की टीमें क्वार्टर फाइनल में अपने अपने मैच जीतकर सेमीफाइनल में पहुंच गई। पुरुष टीम ने उत्तर प्रदेश को पाँच दो से तथा महिला टीम ने मिजोरम को पाँच एक से पराजित किया। बता दें, बीस से तीस दिसंबर 2022 तक भुवनेश्वर में आयोजित qualify Khelo India youth games under अठारह हॉकी प्रतियोगिता में हॉकी Jharkhand की महिला एवं पुरुष की टीमें क्वार्टर फाइनल में अपने अपने मैच जीतकर सेमीफाइनल में पहुंच गई है। मंगलवार को पुरुष वर्ग के खेले गए मैच में हॉकी Jharkhand ने हॉकी उत्तर प्रदेश को पाँच दो से पराजित किया है। पुलिस सख्त हुई तो तस्करों ने अपनाया अलग तरीका। पुलिस सख्त हुई तो मवेशी तस्करों ने तरीका बदल दिया है। अब कई युवा पैसे के लालच में इस अवैध कारोबार से जुड़ गए हैं। वे हिरनपुर व गोड्डा की बांका साप्ताहिक हॉट में मवेशियों को खरीद कर उसे बंगाल की सीमा तक पैदल ही हाँक कर पहुंचाते हैं। बंगाल से पशुओं को विभिन्न माध्यमों से बांग्लादेश पहुंचाया जाता है। वहीं गोवंशी को पश्चिम बंगाल की सीमा तक पहुंचाने के एवज में तस्कर उन्हें मोटी रकम देते हैं। दरअसल साप्ताहिक हॉट से पशुओं को खरीदने के दौरान तस्करों पर कोई शक नहीं करता।
यहाँ उन्हें काफ़ी कम दाम चुकाना पड़ता है। फिर हिरनपुर, डांगापाड़ा व शहरग्राम के रास्ते निर्बांध, अभुआ, कंगला पहाड़ी, मार्गडंगा समेत अन्य रास्तों से मवेशियों को बंगाल के मुराई, राजग्राम, नलहटी आदि स्थानों पर पहुंचाया जाता है। Ranchi में राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री फुटबॉल कप प्रतियोगिता का उद्घाटन। राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री फुटबॉल कप प्रतियोगिता का उद्घाटन बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में किया गया। उद्घाटन समारोह के मुख्य अतिथि खेल विभाग के सचिव मनोज कुमार ने खिलाड़ियों को संबोधित करते हुए कहा है कि खेल नीति बन जाने से खिलाड़ियों को काफ़ी सहयोग मिला। डे बोर्डिंग और आवासीय प्रशिक्षकों से संबंधित मार्गदर्शिका भी बनाई गई, जिससे प्रशिक्षकों को भी विभाग की ओर से मदद की जाएगी। सचिव मनोज कुमार ने कहा है कि राज्य सरकार के निर्देश पर सभी जिलों में खेल स्टेडियम, खेल का मैदान, आवासीय सेंटर आदि की व्यवस्था के साथ साथ सभी खिलाड़ियों को खेल किट और खेल सामग्री उपलब्ध कराए जाएंगे। dumka में आदिवासी छात्रा से छेड़छाड़ पर भड़के बाबूलाल मरांडी। बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने एक बार फिर महिला सुरक्षा के मसले पर राज्य की Hemant सरकार पर निशाना साधा है। बाबूलाल मरांडी ने 17 दिसंबर को सामने आए रेबिका पहाड़ी हत्याकांड और dumka में रिमांड होम के गृहपति द्वारा आदिवासी छात्रा के साथ अश्लील हरकत किए जाने के मामले को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की आलोचना की है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि बीते दिनों संथाल परगना में जिस तरह की घटनाएं हुई है, उसे लगता है कि कानून का राज खत्म हो गया है। बाबूलाल मरांडी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर पर लिखा है कि हाल के दिनों में संथाल में जिस प्रकार आदिवासी लड़कियां इन अपराधियों के शिकार बन रही है, पुलिस के आश्वासन के बाद भी घटनाएं रुकने का नाम नहीं ले रही है। ताजिकिस्तान में फंसे मजदूरों ने स्वदेश पहुंचकर ली राहत। ताजिकिस्तान में फंसे प्रवासी मजदूरों के परिजनों का इंतजार खत्म हो गया है। सभी मजदूर सोमवार की दोपहर राजधानी दिल्ली पहुंच गए। मंगलवार को मजदूरों की घर वापसी की संभावना है। बता दें, दिल्ली पहुंचने पर मजदूरों ने वीडियो शेयर कर वतन वापसी की खुशी जाहिर की। साथ ही उनकी वापसी के लिए प्रयास करने वाले जनप्रतिनिधियों एवं मीडिया कर्मियों के प्रति आभार जताया। बता दें कि गिरिडीह, हजारीबाग एवं बोकारो जिले के चौवालीस प्रवासी मजदूर ताजिकिस्तान में फंसे हुए थे। Jharkhand पुलिस के जवानों को मिलेगी आधुनिक ट्रेनिंग। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि प्रदेश सरकार पुलिस जवानों की आधुनिक ट्रेनिंग की व्यवस्था करेगी। उन्हें प्रशिक्षण के साथ ही आधुनिक हथियारों से लैस किया जाएगा। सीएम सोमवार को पूर्वी सिंहभूम के जादूगोड़ा के स्वासपुर स्थित कांस्टेबल ट्रेनिंग सेंटर में पासिंग आउट परेड के निरीक्षण के बाद जवानों और अधिकारियों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि सीटीसी में अब सात सौ चौंसठ जवानों के स्थान पर बाईस सौ जवानों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। सरकार का फोकस प्रदेश में बढ़ रहे साइबर क्राइम पर अंकुश लगाना है। ऐसे में सीटीसी में प्रशिक्षण के दौरान ही जवानों को साइबर क्राइम से निपटने के गुर भी सिखाए जाएंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.